Hello friends, my name is A K Soni and welcome back to Sarvoday Research Academy. Friends, आज हम लोग बी ए semester 2 का aecc paper जो कि environmental science है का कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि अक्सर एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स, मैंने इस सीरीज़ में टोटल 50 क्वेश्चंस को लिया है और ये हमारे सीरीज़ का फर्स्ट वीडियो है जिसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 तक डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए विदाउट एनी डिले आज का हमारा क्लास स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण व पारिस्थितिकी का जैविक घटक क्या है? फ्रेंड्स, जैविक घटक का सिंपली हमारा मतलब होता है लिविंग थिंग से। हमारा ऑप्शन दिया हुआ है मृदा, जल, वायु या फिर वनस्पति। फ्रेंड्स, हमें यहाँ देखना होगा कि इनमें से कौन सा लिविंग थिंग है। तो बेशक इसमें से वनस्पति एक लिविंग थिंग है और इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि वनस्पति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य श्रृंखला की प्रत्येक कड़ी क्या कहलाती है? ऑप्शन दिया हुआ है उत्पादन स्तर, खाद्य स्तर, पोषण स्तर या फिर अवशोषण स्तर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि पोषण स्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी का भौतिक घटक क्या है? तो भौतिक घटक का हमारा मतलब हो जाएगा यहाँ पे नॉन लिविंग थिंग। आप यहाँ देख सकते हैं ऑप्शन में दिया हुआ जंतु, वनस्पति, प्रवाहित जल या फिर पारिस्थितिकी। तो ये तीनों जो है ए, बी और डी, ये लिविंग थिंग एग्जाम्पल्स हैं, जबकि प्रवाहित जल जो है हमारा ऑप्शन नंबर सी, ये एक नॉन लिविंग थिंग यानी कि भौतिक घटक का एक एग्जाम्पल हो जाएगा, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number C. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवों तथा पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑप्शन दिया हुआ है जीवन विज्ञान, जैव भूगोल, भौतिकी या फिर पारिस्थितिकी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पारिस्थितिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकोलॉजी यानी कि पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? ऑप्शन दिया हुआ है ओडम ने, टांसले ने, टेलर ने या फिर डार्विन ने। तो इसका राइट आंसर है टांसले ने। फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि ये सारे क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यही सारे क्वेश्चंस आपको आपके एग्जामिनेशन में देखने को भी मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन के पारिस्थितिक तंत्र में कवक को किस समूह में सम्मिलित किया जाता है? ऑप्शन है उत्पादक, उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता या फिर अपघटनकर्ता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि अपघटनकर्ता। फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि मेरा यूट्यूब पे एक टेक्निकल चैनल भी रन कर रहा है जिसका नाम है techaudi। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि उस चैनल को एक बार ज़रूर विजिट करें और पसंद आने पे उसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं उस चैनल पे यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियोस लगातार लाता रहता हूँ, साथ ही साथ मैं टेक्निकल वीडियोस भी उसमें अपलोड करता हूँ। इसलिए मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार ज़रूर विजिट करें। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप उसे हमारे चैनल में एंटर हो के भी उसमें एंटर हो सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन से सर्वाधिक प्रभावित होने वाले देशों की सहायतार्थ किसे बनाया गया है? ऑप्शन है green climate fund, climate relief fund, green bank या फिर वर्ल्ड ग्रीन फंड। तो इसका राइट आंसर है green climate fund. Next question है, वनों को नष्ट करना यानी कि डिफोरेस्टेशन का कुप्रभाव क्या पड़ता है? ऑप्शन दिया हुआ है मृदा अपरदन पर, खरपतवार नियंत्रण पर, सूर्य के प्रकाश पर या चरागाहों की वृद्धि पर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मृदा अपरदन पर इसका सीधा प्रभाव देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़ों पर काफ़ी नमी व जल होता है, फिर भी यहाँ मरुद्भिद क्यों होते हैं? ऑप्शन दिया हुआ है, पहाड़ों पर जल बर्फ में बदल जाता है, ढलानों के कारण पानी बह जाता है और पौधों द्वारा उपयोग में नहीं लाया जाता। तीसरा में है, पहाड़ों की चट्टानें जल अवशोषित नहीं कर पाती और फोर्थ में उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ढलानों के कारण पानी बह जाता है और पौधों द्वारा उपयोग में नहीं लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है? इसका ऑप्शन दिया हुआ है खेत, बांध, झील या फिर पार्क। तो फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो खेत, बांध और पार्क हैं, ये सारे चीज़ मानव के द्वारा कृत्रिम रूप से बनाए जाते हैं और जबकि झील जो है ये प्राकृतिक रूप से प्रकृति के रूप प्रकृति के द्वारा ही बने बने होते हैं। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि झील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है? ऑप्शन दिया हुआ है प्रवाल भित्ति, वेटलैंड, खेत या फिर नदी। तो फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हैं कि प्रवाल भित्ति, वेटलैंड और नदी ये सारे प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है, जबकि खेत जो है इसे मानव के द्वारा कृत्रिम रूप से बनाया जाता है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number C. Next question है, लवणीय जल पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है? ऑप्शन है नदी, प्रवाल भित्ति, बांध या फिर तालाब। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रवाल भित्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, स्वच्छ जल पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण क्या है? ऑप्शन है समुद्र तट, खाड़ी, एस्चुरी या फिर तालाब। तो इसका राइट आंसर है तालाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिक तंत्र के जैविक व अजैविक घटकों को कौन जोड़ते हैं? तो हमारा ऑप्शन दिया हुआ है उत्पादक, कार्बनिक पदार्थ, अकार्बनिक पदार्थ या फिर उपभोक्ता। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अकार्बनिक पदार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा अपरदन को किससे बचाया जा सकता है? ऑप्शन दिया हुआ है पशुओं को अत्यधिक चराकर, वनस्पति के कटाव द्वारा, वन रोपण द्वारा या फिर पक्षियों की जनसंख्या बढ़ाकर। तो फ्रेंड्स बेशक इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा वन रोपण द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
एक पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादकों एवं उपभोक्ताओं की संख्या को कौन निश्चित करते हैं? ऑप्शन दिया हुआ है जलवायु संबंधी कारक, धरातलीय कारक, जैविक कारक या फिर मृदा कारक। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि जलवायु संबंधी कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिक तंत्र के पादपों व प्राणियों के पारस्परिक संबंधों का आधार क्या है? ऑप्शन दिया हुआ है उत्पादक, पोषण संबंध, ऊर्जा प्रवाह या फिर अपघटक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पोषण संबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाशीय ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में कौन बदलते हैं? ऑप्शन दिया हुआ है सूक्ष्म जीवाणु, अपघटक, द्वितीयक उपभोक्ता या फिर हरे पादप। तो इसका राइट आंसर है हरे पादप। फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि मेरा यूट्यूब पे एक टेक्निकल चैनल भी रन कर रहा है जिसका नाम है techaudi। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि उसे आप एक बार ज़रूर विजिट करें और पसंद आने पर उसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, मैं उस चैनल पे यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियोस लगातार लाता रहता हूँ, साथ ही साथ मैं टेक्निकल वीडियोस भी उसमें अपलोड करता हूँ। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप उसे एक बार ज़रूर विजिट करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप उसे हमारे चैनल में एंटर हो के भी उसमें एंटर हो सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिक तंत्र के स्वपोषी घटक कौन होते हैं? ऑप्शन दिया हुआ है सूक्ष्म जीवाणु, परभक्षी, पादप या फिर मृतोपजीवी। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि पादप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरे पौधों को पारिस्थितिकी में क्या कहते हैं? ऑप्शन दिया हुआ है संप्रेषक, उत्पादक, उपभोक्ता या फिर परावर्तक। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि उप उत्पादक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सर्वाधिक प्रसिद्ध कीटनाशक कौन सा है? ऑप्शन है डीडीटी, बीएचसी, फ्लीट या फिर बेगॉन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि डीडीटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरुस्थली भवन यानी कि डेजर्टिफिकेशन किससे होता है? ऑप्शन दिया हुआ है वनों को उखाड़ने यानी कि डिफॉरेस्टेशन के कारण, जल की वजह से होने वाले मृदा अपरदन के कारण, वायु की वजह से होने वाले मृदा अपरदन के कारण या फिर बहुत उच्च तापमान एवं कम वर्षा के कारण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बहुत उच्च तापमान एवं कम वर्षा के कारण हमारा मरुस्थलीकरण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाकाहारी प्राणी क्या कहलाते हैं? ऑप्शन दिया हुआ है उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता या फिर तृतीयक उपभोक्ता। तो फ्रेंड्स, शाकाहारी प्राणी हमारा प्राथमिक उपभोक्ता कहलाते हैं। इसकी कैटेगरी में हमारी बकरियां आ जाती हैं या फिर वो सारे जीव आते हैं जो कि पेड़ पौधों या फिर घास को खाया करती हैं। तो इसका राइट आंसर हमारा option number B. Next question है, कुत्ता किस वर्ग में आता है? ऑप्शन है प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता या फिर उत्पादक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि द्वितीयक उपभोक्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाहारी जंतु किस वर्ग में आते हैं? ऑप्शन दिया हुआ है उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता या फिर तृतीयक उपभोक्ता। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि तृतीयक उपभोक्ता। फ्रेंड्स सर्वाहारी में एग्जाम्पल के तौर पे हम मनुष्य को ले सकते हैं, जो कि जानवरों को और साथ ही साथ पेड़ पौधों को भी खाता है, और इस प्रकार यह एक तृतीयक उपभोक्ता का एग्जाम्पल है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे बीए सेमेस्टर 2 का environmental science का कुछ most important questions. I hope कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। इसका सेकेंड पार्ट हमारे चैनल पे बहुत ही जल्द अपलोड कर दिया जाएगा। आप चाहें तो उसे हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, या फिर मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि मेरा यूट्यूब पे एक टेक्निकल चैनल है जिसका नाम है @techaudi। आप उसे ज़रूर एक बार विजिट करें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।